प्रिय शिष्यों, साहित्य विमर्श चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में मैं हिंदी के महान कवि, संत कवि KabeerDas जी द्वारा रचित साखी का तीसरा भाग लेकर के आया हूँ। पहले वीडियो में साखी से दोहा संख्या एक से लेकर के सात तक की व्याख्या मैंने प्रस्तुत की थी। दूसरे वीडियो में आठवें दोहे से लेकर के चौदहवें दोहे तक की व्याख्या थी और आज के इस वीडियो में दोहा संख्या पंद्रह से लेकर के और 21 तक के दोहे की व्याख्या दी गई है। वीडियो के अंत तक आप लोग मेरे साथ जुड़े रहें। जैसा कि मैंने दूसरे वीडियो में ही इस बात को बताया था कि कबीर की जो भाषा है वो बड़ी ही प्रतीकात्मक भाषा है। विभिन्न प्रतीकों के माध्यम से वे अपने दार्शनिक, आध्यात्मिक और सामाजिक चिंतन को प्रकट करते हैं। कबीर का जो संपूर्ण चिंतन दृष्टि अगर उस पर उस पर नज़र डालें तो देखेंगे कि नाथपंथियों की योग साधना और इस्लाम का एकेश्वरवाद और साथ ही साथ शंकराचार्य का जो अद्वैतवाद का दर्शन है उसका स्पष्ट प्रभाव उनकी कविताओं पर दिखता है। इन सभी दार्शनिक चिंतनों का प्रभाव प्रत्येक दोहे में कहीं न कहीं दिख जाता है। अब एक एक करके मैं व्याख्या करता जाऊंगा, आप लोग ध्यान से स्क्रीन पर देखें। जो पंद्रहवां दोहा है इनका साखी का, उसको देखें कि पंखी उड़ानी गगन को पेंड रहा परदेस, पानी पिया चंच बिन भूल गया यह देश। पंखी उड़ानी गगन को, पंखी का मतलब पंछी, पक्षी या पंछी। तो यहाँ पर साधारण अर्थ पक्षी के रूप में है, लेकिन इसका जो गूढ़ार्थ है वो है जीवात्मा। तो पंखी जो KabeerDas जी जिसके विषय में कहना चाहते हैं, पंखी का मतलब जीवात्मा और गगन आकाश, लेकिन गगन प्रतीक है सहस्त्रार चक्र का या ब्रह्मरंध्र का, जहाँ पर अमृत वर्षा होती है और एक साधक और योगी कुंडलिनी जागरण के पश्चात वहाँ पर उस अमृत रस का पान करता है। पंखी उड़ानी गगन को, अब अगर साधारण अर्थ इसका देखें कि पक्षी जो आकाश की तरफ उड़ी, पंखी उड़ानी गगन को पिंड रहा प्रदेश। पिंड मतलब शरीर, जो पिंड है, लेकिन उड़ने के क्रम में उसका शरीर पीछे रह जाता है, परदेश में रह जाता है, यानी संसार में ही छूट जाता है।
और पानी पिया चंच बिन, वह पक्षी जो प्रतीक है उस जीवात्मा का, जब मानसिक रूप से ब्रह्मरंध्र की स्थिति में पहुंचता है तो वहाँ चोंच के बिना ही वह पानी को पीता है। तो यहाँ जो पानी है वो पानी साधारण अर्थों में न हो करके गूढ़ार्थ जो उसका है वो है कि जो अमृत वर्ष, अमृत रस की वर्षा होती है वो है, और उसी को हम आध्यात्मिक आनंद के रूप में देख सकते हैं। तो उस स्थिति में पहुंचने के बाद चोंच के बिना ही वह पानी पीता है और भूल ही गया यह देश, और इस देश को, इस संसार को वो भूल जाता है। अब यहाँ पर जो इसके पहले वाले वीडियो में मैंने बताया था कि इस दोहे पर नाथपंथियों की योग साधना का प्रभाव है, और योग साधना में मैंने बताया था कि जब एक योगी अपनी योग साधना के बल पर कुंडलिनी का जागरण करता है तो इड़ा और पिंगला दोनों नाड़ियाँ सुषुम्ना नाड़ी नाड़ी से होते हुए खट चक्रों का भेदन करते हुए वो ब्रह्मरंध्र या सहस्रार चक्र में प्रवेश करता है। यही जो ब्रह्मरंध्र है, यानी दोनों भौहों के बीच जो त्रिकुटी की स्थिति होती है वहीं ब्रह्मरंध्र होता है, और वहीं पर अमृत रस की वर्षा होती है। यह वर्षा आध्यात्मिक वर्षा है, आध्यात्मिक आनंद है। यही एकाकार की स्थिति होती है, आत्मा और परमात्मा के मिलन की स्थिति होती है। साधक कुंडलिनी जागरण के पश्चात ब्रह्मरंध्र में पहुंच करके अमृत रस का पान करता है और इस संसार को भूल जाता है। वह मानसिक रूप से उस ब्रह्मरंध्र में पहुंचता है। उसी से मिलता जुलता KabeerDas जी का यह दोहा है। अब इसकी पूरी व्याख्या आप जो भावार्थ है वो देखें कि कुंडलिनी जागरण के माध्यम से साधक ब्रह्मरंध्र में पहुंचकर आकाश में स्थित ब्रह्म से संपर्क करता है। आत्मा परमात्मा में विलीन होने के लिए ऊपर उड़ती है। पंख उड़ानी गगन कूं और पिंड रहा प्रदेश। तब उसका शरीर इस संसार में छूट जाता है और वह अपने कुंडलिनी जागरण के माध्यम से ब्रह्मरंध्र पर पहुंच करके इस आत्मा का उस परमात्मा से मिलन होता है। वह सूक्ष्म रूप से ही ब्रह्म से एकाकार करके इंद्रियों के बिना ही ब्रह्मानंद का पान करता है, ब्रह्म रस का पान करता है, अमृत रस का पान करता है। साधक की इस स्थिति को ही कवि ने प्रस्तुत दोहे में स्पष्ट किया है कि पक्षी अर्थात जीवात्मा योग साधना में कुंडलिनी के माध्यम से अपने सूक्ष्म शरीर के द्वारा सहस्रार चक्र या इसको ब्रह्मरंध्र भी कहते हैं, या शून्य या आकाश से ऊपर स्थित जो आ, परमात्मा है वहाँ पर पहुँच जाता है, किंतु उसका शरीर इस संसार में ही रह जाता है। सहस्रार या आकाश में या वह इंद्रियों के बिना ही ब्रह्म से एकाकार करके सूक्ष्म शरीर से ब्रह्मानंद का पान करता है। जैसे पक्षी चोंच से जल का पान करते हैं, बिल्कुल उसी प्रकार से बिना चोंच के ही पानी पिया चंच बिन, बिना चोंच के ही वहाँ पर उस अमृत रस का पान करते हैं। ब्रह्मानंद या जो ब्रह्म का आनंद है या आत्मा और परमात्मा के मिलन की स्थिति है, वह एक अलौकिक अनुभूति है जो लौकिक या स्थूल साधनों से प्राप्त नहीं होती है। जीवात्मा या साधक उस अलौकिक सुख की अनुभूति से आनंदित होकर के इस संसार को पूरी तरह से भूल जाता है। अब जो सोलहवां दोहा है उसका अर्थ देखें कि पिंजर प्रेम प्रकाश या अंतरि भया उजास, मुख कस्तूरी मही मही बाड़ी फूटी बास। पिंजर प्रेम प्रकाश या पिंजर शरीर, जीव के अंदर का जो है शरीर, पिंजर शरीर का प्रतीक है। अंतरी का मतलब मन होता है। शरीर में प्रेम का प्रकाश हुआ, पिंजर प्रेम प्रकाशिया, शरीर में या जीव के अंदर प्रेम का प्रकाश हुआ, प्रेम के प्रकाश से अंतरी भया उजास, अंतर मतलब मन में, मन में उजाला हो जाता है। और जैसे ही उजाला होता है, मुख कस्तूरी मही मही, मुख जो है वो कस्तूरी के समान, कस्तूरी के सदृश महमही महकने लगता है, महक उठता है। और जब यह स्थिति बन जाती है कि मुख महमही हो जाता है, महकने लगता है कस्तूरी के समान, तो बाड़ी फूटी बास, तब मुख से जो भी वाणी निकलती है उसमें एक विशेष प्रकार का सुगंध होता है। वाणी से हमेशा राम नाम या राम का प्रेम ही निकलता रहता है। अब इसका जो भावार्थ है, मुख्य भावार्थ, उसको आप लोग देखें।
कि पिंजर प्रेम प्रकाशिया अंतरी भया उजास। जब शरीर रूपी पिंजरे में प्रेम रूपी प्रकाश फूटता है, अर्थात प्रेम का प्रकाश फैलता है, तो अंतःकरण प्रकाशवान हो जाता है, उजाला हो जाता है उसमें। ऐसी स्थिति में मुख से बोले जाने वाली प्रत्येक वाणी कस्तूरी के समान सुगंधित हो जाती है। मुख कस्तूरी महमही, मुख कस्तूरी के समान महकने लगता है। जीवात्मा के मुख से निकलने वाली प्रत्येक वाणी से प्रभु प्रेम की सुगंध फूटती रहती है। वाणी फूटी बास, जो भी वाणी निकलती है वो सुगंधित हुआ करती है और प्रभु प्रेम से युक्त हुआ करती है। और यहाँ पर कहने का तात्पर्य है कि जब जीवात्मा का उस परमात्मा से साक्षात्कार होता है तो उसके अंतर में, उसके मन में चारों ओर प्रकाश फैल जाता है। यह जीवात्मा पवित्र, निर्मल और विलक्षण हो जाती है। उसके मुख से फूटने वाली वाणी में राम नाम की सुगंध होती है जो कस्तूरी के समान चारों ओर वातावरण को सुगंधित कर देती है। इस प्रकार से ये दो दोहा पंद्रहवां और सोलहवां समाप्त होता है। सत्रहवां जो दोहा है, नैना अंतरि आओ तू ज्यों हौं नैन झपेऊं, ना हौं देखूं और कूं, ना तुझ देखन देऊं। तो यहाँ पर हौं जो शब्द आया है, हौं ब्रज भाषा का शब्द है। हौं का मतलब मैं, नैना अंतरि आओ तू, यहाँ KavirDas जी उस परमात्मा से कह रहे हैं, उस पर परम पिता परमेश्वर से कह रहे हैं, उस ब्रह्म से कह रहे हैं कि मेरे नैना, नैना का मतलब नयन, मेरी आँखों में नैना अंतरि आओ तू, अंतरि का मतलब अंदर। इसके पहले वाले दोहे में जो अंतरि था, अंतरि का मतलब वहाँ मन था, और इस दोहे में यहाँ अंतरि का मतलब अंदर। नैना अंतरि आओ तू, KavirDas जी उस परमात्मा को संबोधित करते हुए कहते हैं कि मेरे नयनों के अंदर, मेरी आँखों में आकर के बस जाओ। नैना अंतरि आओ तू, और ज्यों हौं नयन, जैसे ही मैं नयन झप झपेऊं, अपने आँखों को बंद करूं, वैसे ही हे परमात्मा तुम मेरी आँखों में आकर के बस जाओ। क्यों? क्योंकि ना हौं और देखूं और को, नयन झपेऊं, जब नयन अपना बंद कर लूं, आंख अपनी बंद कर लूँगा, तो ना हौं देखूं और को, ना मैं किसी और को देखने दूंगा, देखूंगा, और ना तुझ देखन देऊं, और ना तुझे किसी और को देखने दूंगा। ना हौं, ना मैं देखूं और कूं, ना किसी और को देखूं, ना तुझ देखन देऊं, ना किसी और को मैं देखने दूंगा। पूरी व्याख्या आप श्लोक सुने कि जीवात्मा जो कबीर के रूप में है वो कहती है, वह जीवात्मा कहती है कि हे प्रियतम, ज्यों ही मैं अपनी आँखों को बंद करूं तुम मेरी नयनों में अंदर आकर के बैठ जाओ। ज्यों हूँ नयन झपेऊँ, जैसे ही मैं अपनी आँखों को बंद करूं वैसे ही नैना अंतर आओ, तू मेरी आँखों में आकर बस जाओ। तुम मेरे इतने प्रिय हो कि मैं तुम्हारे सिवा किसी अन्य को नहीं देखना चाहती हूँ और ना ही मैं तुम्हें किसी अन्य को देखने देना चाहती हूँ। कहने का तात्पर्य यह है कि दोनों एक दूसरे के प्रति अनन्य भाव रख, रखते हैं। प्रेम का यह जो है चरमोत्कर्ष स्थिति है। प्रेमचंद जी भी अपने गोदान में लिखते हैं कि एक शेर अपने शिकार पर किसी अन्य की नज़र नहीं पड़ने देना चाहता है। ठीक उसी प्रकार से एक प्रेमी अपने प्रियतम पर किसी अन्य की नज़र नहीं पड़ने देना चाहता है। और इसीलिए KabeerDas जी इस बात को कहते हैं कि ज्यों हौं नौ नयन झपेऊं, जैसे ही मैं आँखों को बंद करूं, नैना अंतरि आओ तू, तुम मेरी आँखों में आके बस जाओ। और ना हौं देखूं और कूं, ना मैं किसी और को देखूं, और ना तुझ देखन देऊं, ना किसी और को मैं तुम्हें देखने दूंगा। अगला जो दोहा है, कबीर हरि रस यों पिया बाकी रही न थाक, पाका कलश कुम्हार का बहुरि न चढ़ई चाक। कबीर हरि रस यों पिया, KabeerDas जी कहते हैं मैंने हरि रस का मतलब प्रभु प्रेम का आनंद, प्रभु प्रेम का रस, मैंने प्रभु प्रेम का आनंद इस प्रकार से पी लिया है। कबीर हरि रस यों पिया, इस प्रकार से पी लिया है कि बाकी रही न थाक, मेरे अंदर कोई प्यास, थाकी क्या मतलब प्यास, बाकी रही न थाक, मेरे अंदर कोई अब प्यास, कोई तृष्णा। और अन्यार्थ इसका देखें कि थकान या आवागमन की थकान या सांसारिक आवागमन या सांसारिक चक्र की थकान, यानी बार बार इस संसार में आने का थकान मेरे अंदर अब नहीं रह गया है। कबीर हरि रस यों पिया बाकी रही न थाक, बार बार आवागमन के चक्कर की जो थकान है वो मेरी अब मिट चुकी है। क्यों? क्योंकि कबीर हरि रस यों पिया, KabeerDas जी कहते हैं कि मैंने हरि के प्रेम का जो आनंद है वो इतना पी लिया है, इतना पी लिया है कि मैं स्वयं प्रभु बन गया हूँ और मैं अब इस सांसारिक आवागमन के चक्र से मुक्त हो गया हूँ। पाका कलश कुम्हार का बहुरी न चढ़ई चाक। पाका कलश कुम्हार का, कुम्हार जैसे कुम्हार होता है वो अपने कलश को एक बार जब पका देता है, कलश मतलब घड़ा, जब वो घड़े को बना करके और उसको पक्का कर देता है जला करके, तब बहुरी न चढ़ई चाक, वो इस चाक पर, जिस चाक पर उस घड़े को वो बनाता है, उस चाक पर पुनः पके हुए घड़े को, पके हुए कलश को चढ़ाने की आवश्यकता नहीं पड़ती है। KabeerDas जी बिल्कुल वही बात कहते हैं कि मैं भी इस संसार में आकर के उस प्रभु, उस हरि का स्मरण करते करते उस हरि के प्रेम का आनंद इतना पी लिया कि बाकी रही न थाक, मेरे अंदर अब कोई थाक नहीं रह गई है, कोई प्यास नहीं रह गई है। फिर से एक बार इसकी व्याख्या आप लोग देखें, पूरी तरह से स्पष्ट हो जाएगा कि इसमें KabeerDas जी कहते हैं कि मैंने ईश्वर की भक्ति का रस इतना पी लिया है, कबीर हरि रस यों पिया कि बाकी रही न थाक, मेरे मन की सारी तृष्णा या थकान समाप्त हो गई है। पाका कलश कुम्हार का बहुरी न चढ़ई चाक, जिस प्रकार कुम्हार का घड़ा जब पक जाता है तो उसे दोबारा चाक पर चढ़ाना संभव नहीं होता है, ठीक उसी प्रकार प्रभु का सच्चा प्रेम प्राप्त होने के बाद मेरे मन में अब कोई सांसारिक लालसा, सांसारिक कोई इच्छा, सांसारिक कोई कामना, सांसारिक कोई प्यास मेरे अंदर शेष नहीं रही है और इस स्थिति में आकर मैं आवागमन के चक्र से मुक्त हो गया हूँ। अब अगला दोहा आप लोग देखें, स्क्रीन के सामने आपके दिख रहा होगा। हेरत हेरत हे सखी रहा कबीर हिराय, बूंद समाणी समद में सोकत हेरी जाए। हेरत हेरत हे सखी, हेरत मतलब खोजना, हेरना, हेरना का मतलब खोजना। हेरत हेरत हे सखी, खोजते खोजते हे सखी, रहा कबीर हिराय, कबीर स्वयं खो गया, हिराय का मतलब खो गया। हेरत हेरत हे सखी रहा कबीर हिराय, कबीर खोजते खोजते, किसको खोजते खोजते? उस परमात्मा को खोजते खोजते, उस ब्रह्म को खोजते खोजते स्वयं कबीर खो गए। खोने का मतलब ये हुआ कि कबीर का अपना अस्तित्व जो इस संसार में था, जो जीवात्मा के रूप में था, वो स्वयं खो गया, विलीन हो गया। और विलीन होकर के गया कहाँ? उस परमात्मा में गया।
उस प्रभु में चला गया। और अब कबीर का अपना कोई सांसारिक अस्तित्व नहीं रह गया है, वह स्वयं प्रभुमय हो गए हैं, स्वयं राममय हो गए हैं। हेरत हेरत हे सखी रहा कबीर हिराय। मैं हेरते हेरते खोजते खोजते उस परमात्मा को स्वयं खो गया और स्वयं मैं वह राममय बन गया, वह ईश्वरमय बन गया। और उसका एक दृष्टांत के माध्यम से अपनी बात KavirDas जी स्पष्ट करते हैं कि बूंद समाणी समद में सो कत हेरी जाए। बूंद समाणी, समाणी का मतलब समाना, बूंद समाणी समद में, समद का मतलब समुद्र में, सोकत हेरी जाए। जैसे एक बूंद अगर समुद्र में गिर जाए तो उस बूंद को उस समुद्र से नहीं खोजा जा सकता है। उसी प्रकार यह आत्मा जो स्वयं उस परमात्मा से निकली हुई है और एक बूंद के समान है, जब यह आत्मा रूपी बूंद उस परमात्मा रूपी समुद्र में जाकर के मिल जाती है तो उस बूंद का अपना व्यक्तिगत कोई अस्तित्व नहीं रह जाता है, वह स्वयं समुद्र बन जाता है, अर्थात वो स्वयं राममय बन जाता है, प्रभुमय बन जाता है, स्वयं परमात्मा बन जाता है। इसी बात को KabeerDas जी स्पष्ट करना चाहते हैं। हेरत हेरत हे सखी रहा कबीर हिराय। अब अर्थ समझ में आ रहा होगा। बूंद समानी शमद में सो कत हेरी जाए। इसमें जीवात्मा रूपी KabeerDas कहते हैं कि परमात्मा को खोजते खोजते मैं स्वयं ही खो गया, अर्थात परमात्मा को प्राप्त करने की कोशिश में मेरा पृथक अस्तित्व ही समाप्त हो गया, मैं स्वयं परमात्मा में ही लीन हो गया। जिस प्रकार पानी की कोई बूंद यदि सागर में समा जाए तो उसे फिर से खोजना संभव नहीं है, उसी प्रकार जीवात्मा के परमात्मा में विलीन हो जाने पर उसका अलग अस्तित्व बना रहना संभव नहीं है। जिस प्रकार समुद्र में मिलकर बूंद अपना अस्तित्व खो देती है, उसी प्रकार परमात्मा से मिलकर जीवात्मा या आत्मा का अपना अस्तित्व समाप्त हो जाता है, उसकी कोई पृथक सत्ता नहीं रह जाती है, वो समाप्त हो जाती है। अब कबीर यह यहु घर प्रेम का खाला का घर नाही, शीस उतारे हाथ करी सो पैठे घर माई। कबीर यहु घर प्रेम का खाला का घर नाय। KabeerDas जी कहते हैं खाला का घर मतलब होता है मौसी का घर, और मौसी के घर आने जाने के लिए कोई प्रतिबंध नहीं होता है। अधिकार पूर्वक या सरलता से प्रत्येक व्यक्ति अपने मौसी के घर जा सकता है, न कोई समय है न कोई दिन और रात का कोई बंधन है, वहाँ पर किसी भी समय आदमी जा सकता है। तो KabeerDas जी कहते हैं कि जो परमात्मा का घर है ये खाला का घर नहीं है। कबीर यहु घर प्रेम का, परमात्मा का जो घर है, परमात्मा का जो साम्राज्य है, वो साम्राज्य प्रेम का होता है। खाला का घर ना, मौसी का घर नहीं है कि जब चाहे तब वहाँ पर पहुँच जाए, परमात्मा के घर पहुँच जाए। परमात्मा के घर पहुँचने के लिए शीश उतारे हाथ कर सो पैठे घर माही, जिसके अंदर ये क्षमता हो कि वो शीश उतार करके हाथ में रख सकता हो। इसका मतलब ये हुआ, शीश उतार करके हाथ में रखना, सर उतार करके हाथ में रखने का तात्पर्य है कि जब तक व्यक्ति के अंदर मैं का भाव होगा, मैं मतलब अहंकार, जब तक ये अहंकार का भाव होगा तब तक वह परमात्मा के घर प्रवेश नहीं कर सकता है। अहम के भाव को, अहंकार के भाव को नष्ट करने का नाम ही है शीश उतारे हाथ कर सो पैठे घर माही, वही उसके घर में प्रवेश कर सकता है, प्रविष्ट हो सकता है। पैठे का मतलब प्रवेश करना, सो पैठे घर माही, उस परमात्मा के घर वही प्रवेश कर सकता है। अब आगे देखें, अंतिम जो दोहा है KabeerDas जी का, अंतिम दोहा है कि जब मैं था तब हरि नहीं, अब हरि हैं मैं नाही, सब अंधियारा मिट गया जब दीपक देखा माही। अब यहाँ पर वही बिल्कुल समान शब्द आया हुआ है। यहाँ मैं, मैं का मतलब अहंकार, आपा या अहंकार या अहम का भाव। जब मैं था, मैं का मतलब अहंकार, जब मेरे अंदर अहंकार था तब हरि नहीं, तब मुझे हरि की प्राप्ति या परमात्मा की प्राप्ति नहीं हुई। और जैसे ही अब हरि हैं मैं ना आई, अब हरि हैं मैं ना आई, मैं का मतलब अहंकार, मेरे अंदर जैसे ही अहंकार समाप्त हुआ, अब मैं हरि, हरि के पास उनका अनुग्रह उनको मेरा उनका अनुग्रह मुझे प्राप्त हो गया। सब अंधियारा मिट गया जब दीपक देखा माए। और ऐसा होते ही जब हरि का अनुग्रह, हरि की कृपा मेरे ऊपर आ गई, तब सारा अंधियारा, सारा अज्ञान मेरा मिट गया। पूरी व्याख्या देखें कि जब मैं था तब हरि नहीं, अब हरि हैं मैं नाही, सब अंधियारा मिट गया जब दीपक देखा माही। इसमें KabeerDas जी कहते हैं कि जब तक मुझ में अहंकार का भाव था तब तक प्रभु मुझसे दूर ही रहे, अर्थात मुझे परमात्मा की प्राप्ति नहीं हुई, उस ब्रह्म की प्राप्ति नहीं हुई। जैसे ही मेरे अंदर से अहंकार भाव समाप्त हुआ, तो मुझे परमात्मा की प्राप्ति हो गई। जब मैंने अपने अंतःकरण में ज्ञान रूपी दीपक प्रज्वलित किया तो मेरा जो अज्ञान रूपी सारा अंधकार था वो सब का सब समाप्त हो गया। कहने का आशय ये है कि ज्ञान को प्राप्त करने के बाद मेरा अहंकार दूर हो गया और अहंकार के दूर होते ही मुझे परमात्मा के, परम ब्रह्म के, परम पिता परमेश्वर के दर्शन हो गए। इस प्रकार से ये साखी से संबंधित अंतिम जो दोहा था वो समाप्त हुआ। इस वीडियो में मैंने पंद्रहवें दोहे से लेकर के इक्कीसवें दोहे तक की व्याख्या प्रस्तुत की है। पूरा अध्ययन करने के लिए आप लोग तीन वीडियो जो मैंने दिया है, प्रथम वीडियो, द्वितीय वीडियो और तृतीय, इन तीनों का एक साथ आप लोग तीनों वीडियो को देख करके अध्ययन करेंगे तो अच्छा रहेगा। धन्यवाद।